स्वागत आपको एक नए वीडियो में जिसको चालू होने में देर से धाय साल का समय लग सकता है कोलकता मेट्रो की ओनली 5.5 किलोमेटर लाइन पर मेट्रो चलेगी जिसमें सेक्टर 5 से योगा भारती स्टेडियम ऑपरिशनल होगा इसमें फेस्टू जो की फुल बगन स्टेशन से अंडर वाटर टानिल होकर हावरा मैदान तक जाएगा अभी भी इस लाइन पर कॉंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है ये लाइन अल्रेडी डिले था और बुबसर के इंसिडेंट के बाद जहापे बहुत सारे घर तूट के गिर गया था टानिल बनाने के समाए उसके बाद कोट का स्टेडर लग गया जिस बज़े से काम और डिले हो गया है ये पूरा लाइन जून के 2021 तक पूरा हो जाने वाला था हाला कि 20 में 2019 में ही 5.5 किलोमेटर लाइन का एप्रूबल मिल गया था जो 13 फेबरी 2020 में कॉमर्शियल सर्विस चालू होगा कोलकता में बन रहे बाकी मेट्रो पोजेक्स के लिए स्टेट गवर्मेंट बाजेट में 905 करूर रुपए फांडिंग दिया है जिसमें शामिल है गरिया टू एरपोर्ट लिंक जो 2021 तक कंप्लीट हो जाने वाला है इस लाइन पे 328 करूर रुपए अलाउट किया गया है नौपरा बाराशात लिंक के लिए 200 करूर जोका भी बदिबाग रूट जोकी 16.6 किलोमेटर का रूट है इसमें 99 करूर रुपए अलाउट किया गया है बेराकपूर बराहनागर दक्खिनिश्चर जोकी 14.5 किलोमेटर का रूट है यहाँ पे 10 करूर रुपए अलाउट किया गया है जनवारी 2019 में कोलकता मेट्रो रेल कॉर्परेशन के एमर्सी ने नए कोचेस लेकर आए जो इंडियन टेक्नलोजी से तयार हुआ प्रोटोटाइप कोचेस है जो कि आवी के existing मेट्रो से double speed में चलेगी इन सारे मेट्रो में function बहुती जादा है जिससे मेट्रो की खराब होने और accident होने की chances बहुती कम होगा इन सारे कोचेस को manufacturing किया है B.E.A.M.L. ने इन न्यू मेट्रो में 6 कोचेस होंगे जिसकी maximum speed 80 km पारावर है जो पुराने मेट्रो से दुगनी है नई मेट्रो कोचेस जादा comfortable है compared to old मेट्रो कोचेस K.MR.C के न्यू मेट्रो 2.88 मीटर वाइड है और इसमें total 238 sitting capacity है ओही 1782 लोग खरे होकर मेट्रो की सफर कर सकते है यहाँ पे मेट्रो peak hours में हर धाई मिनिट के बाद आएगी यह मेट्रो operated होंगे CBTC मतलब communication based train control technology के मदद से जिसे control किया जाएगा K.MR.C के salt lake control room से इस technology के मदद से driver का role बहुत ही कम होगा सिर्फ मेट्रो की दर्बसा खोलने अर बंद करने में और यात्रियू के movement को follow करने ताकी रहेगा इसी बीच कोलकाता हाई कोट ने 7 जनुवारी को East West मेट्रो कोईडोर की काम फिर से शुरू करने के लिए 7 February के अंदर Central को export report submit करने के लिए कहा है 13 February 2020 कोलकाता मेट्रो की हुद घटन के लिए रियल मंत्री पीजूस गोईल आ सकते है लगबग 3000 करोर रुपए खरच करके सेक्टर 5 से फूल बगन तक मेट्रो कोईडोर को बनाया गया है आप लोगों को यहापे बता दू कोलकाता की East West मेट्रो कोईडोर इंडिया का one of the expensive मेट्रो प्रोजेक्ट रहा है कुछ दिनों के बाद शायद इस कॉरिडोर में फूल बगन स्टेशन को इंक्लूट किया जा सकता है क्योंकि फूल बगन स्टेशन का काम लगभग पूरा हो चुका है फूल बगन स्टेशन जूरने के बाद सेक्टर 5 से होके फूल बगन स्टेशन तक लोग मेट्रो का सफर कर सकेंगे जिसमें समय भी बचेगा और एक कॉंफरेटेबल जर्नी होगी एक्सपरांट की रिपोर्ट को माने तो इस तोस मेट्रो की पूरा कॉरिडोर बन जाने पर हर दिन 9 लाक लोग मेट्रो का सफर करेंगे जो की कोलकाता की टोटल पॉपुलेशन में से 20% है दोस्तो 5.5 किलोमेटर ही सही कम से कम सालों से चल रहा काम का थोरा हिस्स्टा चालू तो हो रहा है तो आप क्या सोच रहे हो कॉमेंट पे बताओ अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लिस वीडियो को लाइक करें शेयर करें कॉमेट करें और चैनल को वी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर क्या रहे हो यार जल्दी से सब्सक्राइबल बटन दबाओ मिलता है नेक्स वीडियो में टिल्टन गुडबाई जय हिंद जय भारत